भारतीय जनता पार्टी के माननीय अध्यक्ष samrat chaudhary के बाप का नाम कि भाई ये ये दोबारा तिबारा सदन में भी ले लेते हैं, किसी के पहले तेजस्वी यादव के बाप को का, तेजस्वी यादव को याद दिलाते थे।
दोबारा दोबारा दोबारा
अपने बाप से पूछो क्या होता था 2005 के पहले।
फिर नीतीश फिर
जब से सम्राट जी बिहार के अध्यक्ष बन गए हैं तब से इनका दिमागी हालत और ख़राब हो गया। आप जरा उस का, कार्यकाल को देख लीजिए, मार्च में बने थे, मार्च के बाद इनका जो रवैया है अभी तक नवंबर तक का आप देखिए। ये लगता है ये आदमी जनता दल यू के विघटन के रास्ते पे चल पड़ा। और आप कहते हैं कि जाएंगे किधर, मुझे लगता है ये कहीं नहीं जाएंगे, ये कहीं ना कहीं किसी पार्टी में मर्ज हो जाएंगे। राष्ट्रीय जनता दल में मर्ज करने की सोच रहे हैं अपने आप को। ये अपने जो इनके विधायक हैं उनको भी नहीं पता है कि ये किधर जाएंगे। तेजस्वी यादव के बारे में इन्होंने पिछले इलेक्शन में मुझे याद है मंच पर से बोला था, जाके अपने बाप से पूछो, सात सात बेटियों प-, प-, बेटियों को पैदा करके तब बेटा की चाहत में बेटा पैदा किया। अब बताइए रह क्या जाता है इसके बाद। मुख्यमंत्री जी को ये कहना चाहता हूँ या ब-, बिहार सरकार को ये कहना चाहता हूँ, ये होते कौन है? सनातन धर्म में पड़ने वाली छुट्टियाँ या हिंदू धर्म के पर्व त्यौहार की छुट्टियाँ की समीक्षा करने वाले ये होते कौन? अच्छा, जब ये बोलते हैं किसी के बाप का नाम तो इनकी, इनके चेहरे को जरा गौर से देखिए, लगता है इनकी आंखें बाहर आ जाएगी, चेहरा तमतमाने लगता है, पैर वैर हमको लगता है कि थोड़ा लड़खड़ाने लगता है। इनको बताइए कि आप दो विधानसभा चुनाव कैसे हार गए थे, किस तरह हार गए थे। तो हारे हुए दो दो विधानसभा हारे हुए एक व्यक्ति राजनीति में इस तरह उठा पटक करके जनता को ठग के आज सत्रह साल से मुख्यमंत्री बन, बन के और खुद भी चुनाव नहीं लड़ते।
और सत्रह साल से भी तो चुनाव नहीं लड़े हैं।
आज आरजेडी टाइम फ्रेम फिक्स कर दे कि आप मेरे पास इतना, इतने विधायक है, आपने, आप अब मुख्यमंत्री पद को छोड़िए, तो कल से उसे सबसे बड़ा भ्रष्टाचारी, सबसे बड़ा अ, ब-, ये, ये चारा घोटाला, सारे चीज़ ये सब जितने निकलने लगेंगे सब फिर निकलने लगेंगे। ये कहते हैं जिसकी जितनी हिस्से ब-, संख्या बल उसकी उतनी भागीदारी, तो इनको तो तुरंत ये जो, म, जब से आंकड़ा आया, रिपोर्ट जारी हुआ, उसी दिन इनको इस्तीफा कर देना चाहिए।
संख्या था।
सबसे ज़्यादा भागीदारी यादव समाज का है, यादव समाज के तेजस्वी जी को मुख्यमंत्री का पद सौंप देना चाहिए।
एक बार फिर से बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar जो है वो samrat chaudhary के पिता पर चले गए। मसला यह है कि बिहार में जो कैलेंडर जारी हुआ साल 2024 के लिए, उसमें हिंदुओं के कई त्यौहार, चाहे जन्माष्टमी हो, रामनवमी हो, अशोक जयंती हो, ऐसे कई त्यौहार हैं, रक्षाबंधन आप कह लीजिए, उन पर अब बिहार सरकार छुट्टी नहीं देने जा रही है। वहीं एक धर्म विशेष मुसलमान समाज की बात करें, मुस्लिम धर्म की बात करें, तो जहां पहले ईद पर एक दिन की छुट्टी होती थी, अब तीन दिन की छुट्टी होगी। बकरीद में जहां दो दिन की छुट्टी होती थी, अब तीन दिन की छुट्टी होगी। जुम्मा का घोषित छुट्टी चलते ही रहता है। अब इसे लेकर बिहार में राजनीति बहुत तेज हो गई है। बीजेपी काफी हमलावर है। बीजेपी के नेता अमित सिंह हमारे साथ मौजूद हैं। आपकी पार्टी सर पूरा तुष्टिकरण का मुद्दा आप लोगों को मिल गया, अब पूरा samrat chaudhary बोले तो nitish kumar फिर उनके पिता पर चले गए।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ये तुष्टीकरण की का जो इन लोगों का जो मुद्दा है, एकमात्र मुद्दा है इन लोगों का तुष्टीकरण, और इन लोगों के पास कोई एजेंडा नहीं है। राजनीति ज़मीन जब खिसक जाती है तो पार्टियां यही तुष्टीकरण की का हथकंडा अपनाती है। तो मैं ये कहता हूँ, मैं आपके हवाले से मुख्यमंत्री जी को ये कहना चाहता हूँ या बिहार सरकार को ये कहना चाहता हूँ, ये होते कौन है?
samrat chaudhary के पिता पर बाबा क्यों लेके जा रहे हैं?
सनातन धर्म में पड़ने वाली छुट्टियाँ या हिंदू धर्म के पर्व त्यौहार की छुट्टियाँ की समीक्षा करने वाले ये होते कौन है? कृष्ण जन्माष्टमी नहीं हो, उस दिन छुट्टी नहीं हो, ये छुट्टी तो देने के, देने का एक वो ये है, ये तो चाहते हैं कि कृष्ण जन्माष्टमी हो, दुर्गा पूजा हो, रामनवमी हो, इस त्यौहार को मनाने नहीं देंगे। अचानक से आपको याद होगा इस तरह की त्यौहार आती है तो डीएम का आदेश आ जाएगा कि मूर्ति विसर्जन आज ही करना है,
हम्म, हम्म, हम्म,
मूर्ति विसर्जन कल नहीं होगा।
हम्म, जी।
और तरह तरह की इस तरह का करके बार बार ये लोग तुष्टीकरण की राजनीति करने की कोशिश करते रहते हैं, जिससे गाहे बजाहे थोड़ा लाभ इनको मिलता है। इसके गवर्नेंस पे जाइए, गवर्नेंस पे तो किसी भी तरह का आप कोई आम आदमी को किसी भी प्रकार का इस सरकार से कोई लाभ नहीं है। आम आदमी इतना पीड़ित है, इतना पीड़ित है, सुबह निकलता है, शाम में घर आता है, कोई प्रशासन का मदद नहीं, कोई ब्लॉक जाता है सीओ भगाता है, थाना जाता है थानेदार भगाता है, शाम में आके वो सिर पे हाथ रख के बैठ के यही सोचता है कि करना क्या है। तो ये तो सरकार की ज़मीन खिसक चुकी है।
नहीं, सवाल ये है कि अभी जो 26 नवंबर को पटना के वेटनरी ग्राउंड में nitish kumar याद दिला रहे थे 2005 के पहले का बिहार, कह रहे थे कि उस समय लॉ एंड ऑर्डर नहीं था, महिलाएं सुरक्षित नहीं थीं, दिन दहाड़े अपहरण होता था, हमने सब बदल दिया।
देखिए, nitish kumar तो का तो मेमोरी लॉस हो चुका है। माननीय मुख्यमंत्री जी बोलते क्या हैं, सुनते क्या हैं, समझते क्या हैं। कल इन्होंने भारतीय जनता पार्टी के माननीय अध्यक्ष samrat chaudhary के बाप का नाम कि भाई ये, ये दोबारा तिबारा सदन में भी ले लेते हैं, किसी के पहले तेजस्वी यादव के बाप को का तेजस्वी यादव को याद दिलाते थे, अपने बाप से पूछो, क्या होता था 2005 के पहले?
दोबारा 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 दिया। फिर नितिन, फिर
कोई स्कूल चलता था क्या? तो अब उनको एक्चुअली क्या है ना सर, नितिन नबीन को यही बोलेंगे, जीतन राम मांझी इतने वरिष्ठ सदन के, जब ये एमएलए नहीं हुए थे तब जीतन राम मांझी एमएलए थे सदन में, और इतने वरिष्ठ सदस्य के साथ इस तरह का दुर्व्यवहार किया जाता है।
नितिन नवीन को भी यही बात वो बोले, जीतन राम मांझी को,
और आप ये देखिए, ये अच्छा जब ये बोलते हैं किसी के बाप का नाम तो इनकी, इनके चेहरे को ज़रा गौर से देखिए, लगता है इनकी आंखें बाहर आ जाएगी, चेहरा तमतमाने लगता है, पैर वैर हमको लगता है कि थोड़ा लड़खड़ाने लगता है। तो सम्राट, माननीय samrat chaudhary जी के बाप के बारे में अपने उसका क्या था उनको अच्छे से पढ़ लेना चाहिए। उन लालू जी भी एक समय इतना आदर करते थे शकुनी चौधरी जी को कि उनके बिना सरकार नहीं बनती थी, मुझे पता है।
शकुनी चौधरी का।
शकुनी चौधरी जी के बिना कोई सरकार लालू जी की बनी ही नहीं। अगर वो थोड़ा गाहे बजाय नाराज़ हो जाते थे तो ला, लालू जी अपने सारे दूत भूत को भेज के उनको मनाते थे कि भाई क्यों नाराज़ हो गए। तो
तो नीतीश जी ऐसा क्या कर दिए कि बार बार बोलते हैं कि उनके बाप को हमने बनाया,
अरे nitish kumar किसी के लिए कुछ नहीं किए, इनको सब बनाया। ये दो विधानसभा चुनाव हार गए थे। हम तो सब सारे आपके माध्यम से सारे लोगों को ये बताना चाहते हैं कि याद कीजिए, इनको बताइए कि आप दो विधानसभा चुनाव कैसे हार गए थे, किस तरह हार गए थे। तो हारे हुए दो दो विधानसभा हारे हुए एक व्यक्ति राजनीति में इस तरह उठा पटक करके जनता को ठग के आज सत्रह साल से मुख्यमंत्री बन, बन के और खुद भी चुनाव नहीं लड़ते।
और सत्रह साल से भी तो चुनाव नहीं लड़े हैं।
चुनाव लड़ लड़ने से इनको डर लगता है, कभी चुनाव नहीं लड़ते, विधान परिषद से जाते हैं और मुख्यमंत्री बन के कभी बयालीस सीट, कभी चवालीस सीट, कभी ये इस तरह करके अल्टू पलटू, ये तो पलटू राम हो ही चुके हैं, पलट के कभी इधर कभी उधर। लेकिन जनता के तरफ पलट, जनता अब इनके तरफ पलट के देखने वाली नहीं है।
अच्छा, पलटने की आप बात कर रहे हैं, एक बात बताइए, बार बार 2005 के पहले का जिक्र क्यों कर दे रहे हैं? मतलब आरजेडी से इनका तालमेल फिर गड़बड़ा रहा है क्या?
देखिए, इनका तालमेल किसी से कभी नहीं बना। आरजेडी से भी तालमेल इसलिए है कि इनको मुख्यमंत्री बनाने का त्याग आरजेडी करके बैठी है। आज आरजेडी टाइम फ्रेम फिक्स कर दे कि आप मेरे पास इतना, इतने विधायक है, आपने, आप अब मुख्यमंत्री पद को छोड़िए, तो कल से उसे सबसे बड़ा भ्रष्टाचारी, सबसे बड़ा ये, ये चारा घोटाला, सारे चीज़ ये सब जितने निकलने लगेंगे सब फिर निकलने लगेंगे। इसलिए इनको, इनको ये किसी की तरफदारी नहीं है, ना ही किसी विचारधारा से प्रेरित हैं। इनकी कोई राजनीति, राजनीतिक कोई विचार नहीं है, राजनीतिक रूप से इनका कोई सिद्धांत नहीं है। इसलिए इनके बारे में अब जब जो हमेशा किसी के कोई माननीय के बाप का, माँ का, किसी महिला के बारे में, किसी पुरुष के बारे में, तेजस्वी यादव के बारे में इन्होंने पिछले इलेक्शन में मुझे याद है मंच पर से बोला था, जाके अपने बाप से पूछो, सात सात बेटियों बेटियों को पैदा करके तब बेटा की चाहत में बेटा पैदा किया। अब बताइए रह क्या जाता है इसके बाद? ऐसे ऐसा लोग अगर गांव घर देहात में बोलने लगे तो लोग कहेगा इसको जाओ लेके पागल खाना यार जल्दी से, बेचारा इनका दिमाग कुछ बूढ़ाऊ का सठिया गया है। तो हम लोग तो एक आम लोग है, यही बोलेंगे जो देख रहे हैं, जो सुन रहे हैं।
आखिर 2005 के पहले बार बार जिक्र कर रहे हैं, आप बता रहे हैं कि आरजेडी से इनका तालमेल गड़बड़ा जाएगा अगर टाइम फ्रेम फिक्स कर दिया जाए। बीजेपी में आने का ऑप्शन है नहीं। अब अमित शाह कह के गए हैं कि हमने ताला मार दिया और चाबी को समुद्र में फेंक दिया है।
देखिए ये
ये इससे सवाल सुन लीजिए सर, तो क्या आप करेंगे nitish kumar? उधर भी नहीं लोकसभा में टिक पाएंगे, इधर भी दरवाजा बंद है, जाएंगे कहाँ?
देखिए उदित जी, मेरा जो 20 साल 25 साल का राजनीतिक समझ है, मैं कभी-कभी बैठ के आ, अकेले में आकलन करता हूँ। मुझे लगता है ये आदमी जनता दल यू के विघटन के रास्ते पे चल पड़ा। और आप कहते हैं कि जाएंगे किधर, मुझे लगता है ये कहीं नहीं जाएंगे, ये कहीं ना कहीं किसी पार्टी में मर्ज हो जाएंगे, राष्ट्रीय जनता दल में मर्ज करने की सोच रहे हैं अपने आप को। ये अपने जो इनके विधायक हैं उनको भी नहीं पता है कि ये किधर जाएंगे।
अच्छा,
और भारतीय जनता पार्टी ने तो स्पष्ट कर दिया है कि भाई आपके लिए हमारा दरवाज़ा सद, सदा के लिए बंद है, हम लोग संघर्ष कर रहे हैं, पार्टी संघर्ष कर रही है। जब देश में, इतने बड़े देश में कांग्रेस के खिलाफ संघर्ष करके हम लोग तीन सौ तीन सौ तीन सीटों पे आ सकते हैं, तो बिहार में क्या है, बिहार में भी संघर्ष कर रहे हैं और खूब जम के कर रहे हैं और लोगों के बीच जा रहे हैं, लोग हाथों हाथ उठा रहे हैं। और जब से सम्राट जी बिहार के अध्यक्ष बन गए हैं तब से इनका दिमागी हालत और ख़राब हो गया। आप ज़रा उस का, कार्यकाल को देख लीजिए, मार्च में बने थे, मार्च के बाद इनका जो रवैया है अभी तक नवंबर तक का आप देखिए। तो सम्राट जी के
तो samrat chaudhary भी तो मुरेठा बांध लिए हैं <laughs> कि जब तक हटेंगे नहीं मुरेठा खुलेगा नहीं।
तो वो इसी को तो राजनीतिक सिद्धांत कहते हैं कि भाई हमने संकल्प ले लिया। कोई आदमी संकल्प मन से लेता है, कोई मन और तन दोनों में दिखता है। उन्होंने संकल्प ले लिया है कि भाई nitish kumar को बिहार से, बिहार के लोगों को nitish kumar से मुक्ति दिला के ही हम चैन से बैठेंगे। अभी तक जब से वो अध्यक्ष बने हैं एक लाख किलोमीटर का यात्रा कर चुके हैं। कोई अपनी यात्रा को प्रसारित करता है, nitish kumar निकलेंगे तो प्रसारित करेंगे कि हम अड़तीसों जिला, ये अड़तीसों जिला अब दोबारा जाने के जाना शुरू कर चुके हैं।
जी
आप देख ही रहे हैं हर दिन, अभी दो तीन दिन पहले भभुआ थे, अभी फिर और किसी जिला में कहीं, तो रोज़ जनता के बीच जा रहे हैं। भारी भीड़ सड़कों पे उनका स्वागत के लिए लोग खड़े रहते हैं, आम लोग खड़े रहते हैं। तो ये सब देख के nitish kumar जी का ऐसे ही जो है सो उनको लग रहा है कि भाई इस समाज का एक लड़का है जो जिसको जो हमारे सामने बहुत छोटा बच्चा था, उसको वो उसको इतनी लोकप्रियता कैसे मिलती जा रही है। इस
कोयरी वोट खिसकने का भी डर है,
वोट तो इनका सब खिसक चुका है। कोई वोट एक कुर, मैंने उस दिन भी आपको बोला कि कुर्मी को छोड़ के कोई समाज का आदमी, कोई ओबीसी अदर कुर्मी, कोई बीसी फॉरवर्ड लोग, दलित, महादलित, गरीब गुरबा, मुसलमान, कोई नहीं चाहता है मुख्यमंत्री nitish kumar बिहार का बने दोबारा।
बस कुर्मी चाहते हैं लोग,
सिर्फ कुर्मी जाति, कुर्मी जाति को तो चा, को, को चाहिए। ये कहते हैं जिसकी जितनी हिस्से संख्या बल उसकी उतनी भागीदारी।
संख्या भारी।
तो इनको तो तुरंत ये जो जब से आंकड़ा आया, रिपोर्ट जारी हुआ, उसी दिन इनको इस्तीफा कर देना चाहिए। सबसे ज़्यादा भागीदारी यादव समाज का है, यादव समाज के तेजस्वी जी को मुख्यमंत्री का पद सौंप देना चाहिए, तब तो इनका कुछ तो मोरल वैल्यू नहीं है। कुछ बोल देना है, कुछ कर देना है, कुछ समझ लेना है। जनता के बारे में, जनता के हक में सोचने का उनके पास समय कहाँ है।
तो तुष्टिकरण की राजनीति बिहार में चल रही है, बीजेपी से लेकर लगातार हमलावर है और इस बीच samrat chaudhary के पिता पर फिर चले गए बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar. आंख तरेड़ कर गुस्से में samrat chaudhary को फिर से चेतावनी दे डाली। तो अमित सिंह हमारे साथ मौजूद थे, इस चर्चा में इतना ही। मेरा नाम उदीप तारन है, बहुत बहुत शुक्रिया।